हलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आइए, आज आपको हम ले चलते हैं नए चेप्टर में जो है नौन सिग्णल मुव्मेंट कभी अगर हम गाड़ी को नौन सिग्णल से अगर खुलाना है जहां कोई सिग्णल नहीं है या common shatter से गाड़ी को खुलाते हैं या किसी गाड़ी को receive करते हैं हम जहाँ signal नहीं होता है तो देदर हम बात करेंगे आज हम बात करते हैं departure की कि जब भी कोई गाड़ी non signaling moment होगी और non signaling means जहाँ signal नहीं है जब T512, T511 हम देते हैं आज इसी की चर्चा करेंगे यह देखिए departure of the train from non signal line T511 हम यहाँ पर देते हैं T511 जब भी किसी train का movement होगा non signal line से तो कौन से authority देते हैं कौन सा प्राधिकार देते हैं T511 और क्या है common starter अगर रहेगा तो क्या देते हैं T512 इसके बारे में हम देर देरे आपसे बात करेंगे बड़ा confusion भी होता है बीच बीच में कई बार मैंने देखा है कि driver जो गाड़ी लोको पालट है वो कभी कभी कुछ demand करते हैं और station master के साथ भी कुछ बात चीछ चलती है कि यह authority चाहिए तो यह authority चाहिए बोकारो station के station master जब इनको कोई गाड़ी खुलानी है तो यहाँ पर देखी यह पानसो बारा लिये हुए हैं अपने साथ और बाते कर रहे हैं अब इस टाप को यह भेजेंगे कि कहां से इनको गाड़ी खुलानी है दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है करता है क्यों देते हैं कहां कहां हम इसको दे सकते हैं है ना तो बात हम करते हैं यह आपका है in the event of train having to start from a line node provider is a starter ऐसा line जहां पर starter नहीं दिया है गाड़ी के लिए नहीं दिया हुआ है starter signal है ही नहीं इदर इस टार्टर नहीं है कोई सिंग्नल कोई भी सिंग्नल नहीं है वहां पर हम देते हैं क्या T511 यद रखना कहा कहा T511 का इस्तेमाल करते हैंगे ज च्डार्टर सिंग्नल नहीं है या कोई सिंग्नल नहीं है अच कोसी देखिए यहां से गाड़ी को start करना है आगे कोई signal नहीं है और जब कोई signal नहीं है तो यहां पर हम क्या देंगे T511 तभी यह गाड़ी खोलेगी है हमारा दोने लोगों पालट है अभी यह गाड़ी पर चड़ेंगे और इनको दिया जागा T511 तब जाकर गाड़ी खोलेगी इसके बाद signal out of use अगर कोई signal है मान लगते हैं कि अगर कोई signal बना हुआ है signal है यहां पर और यह out of use है मैं इस cross क्या हुआ है वो उसका आप काम नहीं हो रहा है और वो signal है तो वहाँ पर भी हमको क्या देना होगा T511 यानिके signal out of use है TSL working जब temporary single line working होती है तो अगर opposite line में गाड़ी जा रही है आपके गाड़ी अगर down जा रही है डाउन गाड़ी अगर प्रॉपर और जब गाड़ी के लिए प्रॉपर सिग्नल नहीं होता है तो क्या देते हैं T511 तो temporary single working में भी हम क्या देंगे T511 ऑथरिटी देंगे गाड़ी को खुलने के लिए ठीक है इसके बाद signal suddenly put back to on यहां पर ध्यान से इसको समझना है यह point मैंने क्यों लिखा कि जब signal suddenly put back to on कभी क्या होता है कि गाड़ी अगर home को अप्रोच कर रही है इस आपका starter को अप्रोच कर रही है एडवांस का अप्रोच कर रही है और suddenly signal क्या हो गया put back हो गया on position में आ गया आप तो driver अचानक की emergency brake लेकर गाड़ी को रुकेगा अब गाड़ी रुख गई और जैसी गाड़ी रुकी तो गाड़ी क्या हुआ इस टार्टर को पार कर रुख गई जब गाड़ी स्टार्टर को पार कर कर के रुकी तो अब driver के लिए होगी है non signal line जब दुबारा हम गाड़ी को खुलाइंगे यह कोई a spade का case नहीं है signal passed at danger का case नहीं है driver ने जान बुज़कर गाड़ी को पार नहीं किया अचानक किसी कारण सिगनल उठ गया था तब वैसे case में फिर हमको T511 देना होगा गाड़ी को फिर आगे जाने के लिए यह ध्यान एक किंगे इसके बाद एक case आता है stand after starter या passing starter जो बात मैंने बोल दिया after starter यह case जो है passing starter नहीं बोलकर हम बोलेंगे stand after starter starter के बाद अगर कोई गाड़ी खड़ी है तो हम देखते हैं ऐसा कौन कौन सा case हो सकता है जब कोई गाड़ी यह starter के पार होकर खड़ी है जैसे माले जी यह वकारों की हम बात करते हैं तो कुछ लाइने थोड़ी छोटी है clear standing जो length है वो उसका छोटा है पहले क्या होता था कि गाड़ी यहां छोट छोटी होकर थी 676 है जो 730 है गाड़ी का जो length है track का जो length है जो capacity है वो थोड़ी शोटी है और गाड़ी आगरी बड़ी जैसे आजकल push-pull चलता है tiger चलता है long haul चलता है तो यह क्या होगा इस starter को पार कर रही गाड़ी खड़ी हो जाती है वैसे केस में जब गाड़ी के लिए signal नहीं होगा जब लंबी गाड़ी है अट नहीं पा रही है उस track clear standing lens को clear करने के बाद भी गाड़ी स्टार्टर को पार कर गई है वैसे केस में क्या देंगे हम 511 ठीक है कभी कभी क्या होता है कोई गाड़ी यह सिसन पहले से खड़ी है और उसको हमको योटी करना है हमने multi से योटी कर दिया हमने consist से योटी कर दिया फिर क्या हो गया वह starter को पार कर गया ठीक है उससाइन में शाटर है लेकिन जब हमने consist को योटी किया या multi को योटी किया किसी गाड़ी में तो क्या होगिए स्टार को पार हो गया वहां भी हमें देना होगा टी 511 ठीक है यह परिश्थितियां है जहां पर हम टी 511 देते हैं क्यों देते हैं यह मैंने बात किया अब कैसे ही सुझते हैं, देते समय क्या-क्या सौधानी बरते हैं, देने के पहले क्या करते हैं, देने के बाद क्या करते हैं, गाड़ी खुलते समय क्या करते हैं, ये सारी परसितिया अभी हम देखेंगे, और मुझे पूरा भी स्वास ही कि आज के बाद आपको इस T511 में कोई डाउट नहीं रहा जाएगा केस तो आपने समझी लिया फिर हम T512 कहीं बात करेंगे दोस्तों यहां देखते हैं लोकोपालट टु बी गिवन रिटरन परमिशन जब भी कोई गाड़ी नौन समलान से खुल रही है तो रिटरन परमिशन में तबस बात कर रहा हूँ T511 हम लोकोपालट को देते हैं इन एडिशन और तु परसीड अंडर सिस्टम आफ वर्किंग ठीक है नौन समलान से गाड़ी खुली है लेकिन जब अगले बलॉक सेक्षन में जाएगी तो हर एक गाड़ी को बिना और 32 परसीड कर नहीं खुलाना है उस गाड़ी को चाहिए ड्रैवर जाएगया या या गाड़ी को चाहिए और 32 परसीड यह क्या हो सकता है यह last stop signal हो सकता है उसको हम take off करेंगे फिर गाड़ी जाएगी वो 3693 पर private number लिकर भी हम दे सकते हैं paper line clear ticket या एक बता और ध्यान देना है यहाँ पर T511 देते समय इस बात का भी ध्यान रखना है कि यदि हम कोई tangible authority दे रहे हैं मतलब token दे रहे हैं अगर हम गाड़ी को कोई tangible authority दे रहे हैं signal कोई नहीं है लेकिन गाड़ी को अगर tangible authority दे रहे हैं तो वहाँ पर भी T511 आपको नहीं देना है वो तो tangible authority होई गया गाड़ी शाट करने के लिए हां अगर same section में same line में अगर दूसरी गाड़ी खूल रही है तो दूसरी गाड़ी को हम T511 दे सकते हैं यह killer हो गया दोस्तों आपको जब भी कोई गाड़ी non-single line से खूल रही है लेकिन यदि हम वहाँ पर कोई tangible authority दे रहे हैं कोई token दे रहे हैं तो वहाँ पर आपको T511 नहीं हम बात कर रहे थे कि author to proceed क्या हो गया आपका यह हो गया फिर when last of single could not be taken off अगर last of single को अगर हम taken off नहीं कर रहे हैं और हमारा line clear अगले block decision से मिल चुका है तो इस बात को T511 भी आपको दिखाऊंगा T511 में इसको हम mention करते हैं यहाँ पर यह बहुत clear आपको नहीं दिख रहा हां यहां पर हम line number भी लिखते हैं कि किस line से गाड़ी खुळने वाली वाली है किस block station से हमने गाड़ी touchdown रहे यहां पर हम 5 तो मिला है तो यहां लिखेंगे 5 यहां लिख देंगे हम 52 और यहां लिख देंगे 52 ठीक है और यहां पर station master अपना shine कर देगा date के साथ तो दोस्तों यह ध्यान देना है कि line number एकदम clear होना चाहिए किस line से गाड़ी खुल रही है किस station जाएगी वहां line clear आपको वहां से प्राप्त हो चुका है तो वहीं बात कहा रहा है कि line number भी आपको देना mention करना है उसमें इसके बाद आगे से line clear मिल चुका है यह बात भी इंडोर्स कर देना है private number क्या है इंडोर्स कर देना है और रेले में एक बात हमको हमेशा ध्यान रखना है कि अगर कोई गाड़ी खुल रही है और नॉन सिंगलनी मुव्मेंट हो रहा देखिए स्टाटर है होम है यह सिक्यूर करता है कि पॉइंट सीटल क मुझण। है यदि हम गाड़ी को खुला रहे हैं थाफिचापर 111 पर तो हम को व्यूद्ब ध्यान देना होगा कि मेरा पॉइंट सेट और लौ्ट है की नहीं यदि अगर नहीं तो हम क्या करते हैं हम इसको । यहान करते हैं द्यान दोस्तों कभी कभी मैंने देखा है कि टी 511 को लेकर जब ड्राइबर से कुछ बाचित होती है जैसे माल लेते हैं कि इन्वार्ड है इन्वार्ड मिन्स एकेविन और एकेविन में संट सिगनल दिया हुआ है वो संट सिगनल है संटिंग परपस के लिए मैंने पहले कहा था क्य देते हैं तो देखा जाए अगर सिगनल नहीं है कोई सिगनल नहीं है या सिगनल अगर है और वो दूसरे परपस के लिए है इस परपस के लिए नहीं है सिगनल दिया हुआ है वो दूसरे किसी परपस के लिए जैसे संट सिगनल है तो शंटिंग परपस के लिए है वहां से अगर आपको गाड़ी खुलवानी है शंटिंग करना तो लग बात है संट सीनल को जुका दिया और हो गया लेकिन अधी गाड़ी खुलवानी है तो वहाँ पर क्या करना है आपको टी 511 जरूर देना है ठीक है आए अगे बढ़ते हैं हम लोग अब आते हैं departure of train from common starter common starter अगर दिया हुआ है तो वहाँ पर हम क्या देते हैं T512 देखिए दोस्तों अगर हम एक situation आपको दिखा रहे हैं माल लेजिए कि यहां से यह सब लाइन है इधर से लाइन जाए रहे हैं और यहां पर एक starter आपका दिया हुआ है ठीक है तो यह होगा common starter अब यह line number अगर 1 है यह line number 2 है line number 3 है line number 4 है how driver will know this starter for which line किस line के starter है अगर हम सिर्फ पर starter अगर दे देंगे तो कोई भी driver start कर देगा गाड़ी को तो ऐसा तो करना नहीं है इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर T512 देते हैं driver को so that drivers जान जाए कि मुझे ही खुलना है मेरे लिए signal दिया हुआ है इसलिए सिर्फ अगर common starter कहीं पर है starter दे देने से कोई भी driver अपने गाड़ी को start नहीं करेगा जब तक उसके हाथ में T512 नहीं आ जाए यह बहुत safety की बात है यहाँ पर जब common charter है अगर हम बात करते हैं common charter की तो हम देखते हैं हमारा G cabin बुकारो का गोंडिया cabin G cabin दोस्तो हाट है बुकारो का D और G cabin यहाँ हम बात करते हैं इस cabin में यदि हम एक से लेकर 14 वहाँ पर line केतना है वान से लेकर 14 line दिया हुआ है G cabin में और हर line से वहाँ पर दो रूट में गाड़ जाती है एक कहते हैं engine line जो कि आपका चला जाता है MTR गाड़ी जा रही है ठीक है और एक का नाम है local line ठीक है एक M cabin होकर जाता है उसका ते engine line और एक जाता है सीधे P cabin उसका ते हम लोग local line ठीक है यहीं situation है common starter दिया हुआ है कहीं से 14 lines अगर गाड़ी आती है तो एक common starter है local line जाने के लिए तो यहां पर हम क्या देते हैं T512 क्या देते हैं हम यहां पर T512 और यहीं पर एक बात और बताते चलू हूँ आपको कि जब जी केविन की ही अगर हम बात करें जी केविन की ही अगर हम बात कर रहे हैं तो यदि किसी गाड़ी को engine line में भेजना है engine line में उसके लिए कोई signal नहीं है वहां हम क्या देते हैं T511 तो यह दोनों situation यह ध्यान रखना है अगर E केविन से कोई गाड़ी C के भी जा रही है तो दे मजने मज आएगा देखिए ड्राइबर लोग हैं और यहां पर आगे में common शाटर है तो इनको आकर पानसो बार दिया जाएगा तभी यह स्टार्ट करेंगे तो यह situation है कर रहे हैं in event of train having to start from a line out of group of lines provided with the common departure बहीं बोला के group of line अलग-अलग line है और यहां पर स्टार्टर दिया हुआ है ठीक है common शाटर है तो उसके लिए हम क्या देंगे पानसो बारा और situation आप जानते ही है पानसो बारा हम दे देंगे लोगों पाइलट को और अगर अगर और परशीट एडवांस अगर हम टेक आफ करेंगे देंगे पेपर लान के लिए टिकट दें करेंगे इसके बाद लाइन नंबर जो हमारे टी पानसो बारा है उसमें लाइन नमर में रसे करेंगे और जो सबसे बड़ी बात में बार बार रपीट करता हूं कि जब भी कोई ट्रेन नौन सिंगली मोवमेंट में खुल रही है उस समय हम सारे पॉइंट्स को देखेंगे क क्लाइम पैड लॉक कर देंगे ठीक है यह बात को देखेंगे हर मोवमेंट में किसी भी अगर हम जी आर में कहीं भी बात करें तो हर जगा क्लाइम पैड लॉक की बात हो रही है क्योंकि हमको गाड़ी को सेफ रनिंग करना है गाड़ी को साधानिस ले जाना है देखें यहा अब किस लाइन से गड़ जा रही है माल लेकाड लाइन नमर 8 से जा रही है तो और एड दे दिए यहां भी लिख देंगे 8 उसके बाद अगले श्रस्म से अगर हम लाइंक लिये हुए हैं मालल निजफिते की mkvn से लिए हुए हैं तो उसका भी प्रेवट्ट नबर mkvn लिखेंगे फिर प्रेवट्ट नमर लिखेंगे यह सारी बातें यहां पर हम लिख दी आपका एम के बिन लिखा हुआ है प्रइबेट नमबर सिट फ्रॉम कहां से मिला एम के बिन से और कितना मिला माल यहीं चलिए फेप्री टू मिला यहां इस चिसमा शुसान करेंगा यह सारी प्रक्रिया यदि हम सिर्फ इस प्राधिकार को अगर देखते हैं तो दोस्तों आपको ऐसी समझ में आ जाएगा कि क्या प्रक्रिया है सिर्फ मेमो को देखने पर और मुझे पूरा विश्वास है कि आपने टी 511 को और टी 512 को अच्छे डंग समझ लिया अब कोई का निफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए अगली क्लास में मैं बात करूंगा आपसे कि नॉन सिंग्लल मॉव्मेंट में गाड़ी को रिसीव कैसे करते हैं ठेकर जब गाड़ी को हम रिसीव करते हैं उस समय कि बात करेंगे अगले क्लास में थैंक्यू दस्तों थैंक्यू इस वीडियो को दोचा बार देखी है और आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि T511, T500 बारे क्या है Thank you, thank you very much